हेलो गाइस आप सभी का बाला की रसो यूटूब चैनल पर स्वागत है आज की रेस्पी है काले चने बनाना तो आईए बनाते हैं बिना उबाले काले चने की सबची काले चने बनाने के लिए ये मैंने एक लास काले चने लिए हैं इसको मैंने रात भरक के लिए भिगो दिया था और इसको अच्छे से दोल लिया है और ये मैंने चार टमाटर लिये हैं इनको मैंने चोपर में चोप कर लिया है लाल मिर्ची पोडर एक चमच हल्दी पोडर चो तोईल गरम हो चुका है अब मैसमें जीरा डालूगी जीरा हमारा चटक चुका है अब मैसमें यह जाला प्रावल गज़ी, अब इसमें त्याज अलम आपका लोगी तो पर्धी अच्छे देजिन अच्छी मसाल को हम चिमों को बालेंगे नहीं हम चिमों को ड्रैक्टी ही पनाएंगे प्याज हमारे घुन चुके हैं आपने इसके अंदर टिमाटर डाल दूगी और साथ ही में ये मसाली डाल दूगे इसमें इसे अच्छे से मेक्स कर लूँगे और अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी मसाले को अच्छे से बुनने दूँगी मैं मसाला हमारा अच्छे सी बुन चुका है और इसने ओली चोड़ना सुरू कर दिया है अच्छे से मसाला बुना है अब मैं ये चनी डाल दूँगी इसमें मैं चनों को पानी समेत ही डालूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी आप इस तरहां बना ये कि ट्राइ करें चनों को ये बहुत ही स्वादिश्ट बनेंगे चने हमारी इसे अच्छे से मिक्स करूँगी ये हमारा मिक्स हो चुका है अब मैं इसके अंदर चार से पांच विशर लगा लूँगी और कुकर को मैं बंद कर देती हूं कुकर को मैंने बंद कर दिया है और 4-5 विशर आने तक इसे पकने दूँगी फिर उसके बाद मैं इसे िजियंग गयास पर पकाऊँगी यह हमारे कुकर में 5-6 मिशल आ चुकी है अब मैं गैस को अधिती पांच मिनिट के लिए इससे कोट इस स्लो रोटे आद लीए पकने दूगी अब मैं गैस को बंद्ध कर देती हूं और स्ट्रिम निकलने तक का मैं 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 इन्तजार करूँ त्डी यह हमारे कोकर की स्टिम निकल चुकी है अब कोकर खोल के देखेंगे हमारे छोले पक्कर द्यार त्यार हो चुकी है देखो किते बड़िए से पक्कर त्यार हुए मैं छोले अब इन्हें एक पाउल में सवक करूँगी है सब पहले में episódio sust और ये हमने बिना उबाले ही चने बना कर तयार किये हैं और ये असाने से बन कर तयार हो चुके हैं अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें और सस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाद